आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने कहा, नए कृषि कानून देश में छोटे और सीमांत किसानों के लिए विकास के नए द्वार खोलेंगे। प्रदेश में कोरोना टीकाकरण का दूसरा चरण शुरू, दो लाख इक्यासी हजार फ्रंटलाइन वर्कर्स को लगाया जाएगा टीका। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने अफसरों से प्रदेश के विकास और जनता के कल्याण के लिए अपना सर्वश्रेष्ठ देने की अपील की। और स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट में भोपाल को देश भर में पहला स्थान, इंदौर सातवें स्थान पर। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने कहा है कि नए कृषि कानून देश में छोटे और सीमांत किसानों के लिए विकास के नए द्वार खोलेंगे। राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर हुई चर्चा का आज राज्यसभा में जवाब देते हुए उन्होंने कहा कि कृषि कानूनों का लक्ष्य बारह करोड़ से अधिक लघु और सीमांत किसानों की आकांक्षाओं को पूरा करना है। केंद्र सरकार द्वारा लागू किए गए कई सुधारों और योजनाओं का उल्लेख करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि एनडीए सरकार गरीबों और किसानों को सशक्त बनाने के लिए प्रतिबद्ध है। श्री मोदी ने कहा है कि किसानों की बड़े और अधिक लाभदायक बाजारों तक पहुंच बनाने में मदद करने के लिए सरकार द्वारा किसान रेल और किसान उड़ान सेवा शुरू की गई है। नए कृषि कानूनों को वापस लेने की विपक्ष की मांग पर प्रधानमंत्री ने जोर देकर कहा कि रुकावटों से विकास हासिल करने में कभी भी मदद नहीं मिलती। प्रदेश में कोरोना वैक्सीनेशन का दूसरा चरण आज से शुरू हुआ। इसमें प्रदेश के दो लाख इक्यासी हजार और भोपाल के छब्बीस हजार फ्रंट लाइन वर्कर्स को टीका लगाया जाएगा। फ्रंट लाइन वर्कर्स में जिला प्रशासन, पुलिस, नगर निगम के अधिकारी कर्मचारी को टीका लगाने का लक्ष्य रखा गया है। कोरोना वैक्सीनेशन के दूसरे चरण की शुरुआत में भोपाल संभागायुक्त कवींद्र कियावत और कलेक्टर अविनाश लवानिया समेत अन्य प्रशासनिक अधिकारियों ने भी वैक्सीन लगवाई। इस मौके पर स्वास्थ्य और लोक कल्याण मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी ने कलेक्टर कार्यालय भोपाल में पहुंचकर फ्रंटलाइन वर्कर्स वैक्सीनेशन कार्यक्रम का जायजा लिया। इससे पहले वैक्सीनेशन के पहले चरण में प्रदेश में चौबीस हजार दो सौ अट्ठाईस हेल्थ वर्कर्स को टीका लगाया गया, जबकि कोविन ऐप पर छत्तीस हजार पांच सौ अट्ठाईस हेल्थ वर्कर्स का रजिस्ट्रेशन कराया गया था। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने प्रस्ताव दिया है कि न्यूनतम मजदूरी सभी श्रेणी के श्रमिकों के लिए लागू होगी और उन्हें कर्मचारी राज्य बीमा निगम के अंतर्गत लाया जाएगा। संसद में अपने बजट भाषण में श्रीमती सीतारमन ने कहा कि सरकार एक पोर्टल के माध्यम से गैर संगठित क्षेत्र के श्रमिकों, विशेष रूप से प्रवासी श्रमिकों के बारे में उचित जानकारी इकट्ठा करेगी। उन्होंने कहा कि इन डेटा की मदद से मजदूरों के स्वास्थ्य, आवास, कौशल, जीवन बीमा और खाद्यान्न से जुड़ी हुई योजनाएं बनाई जा सकेंगी। वित्त मंत्री ने कहा कि प्रवासी श्रमिकों के परिवारों को एक राष्ट्र एक राशन के अंतर्गत राशन लेने की भी अनुमति होगी।
होशंगाबाद नरसिंहपुर संसदीय क्षेत्र से सांसद राव उदय प्रताप सिंह ने केंद्र सरकार के बजट की तारीफ करते हुए कहा कि यह बजट सभी वर्ग के लिए बेहद खास है। उन्होंने इस बजट को सरकार के अगले दस वर्ष की योजना के लिए अहम बताया।
इस बजट से गांव, गरीब, किसान, मजदूर, नौजवान, बुजुर्ग सबके हितों की रक्षा की गई। जहां तक हमारा नौजवानों का संबंध है, इस बजट में सरकार ने हर योजना में बजट को बढ़ाने का काम किया जिससे रोजगार पैदा हो।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएं, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुंह साफ रखें।
ब्रेक के बाद समाचारों में आपका एक बार फिर स्वागत है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि हम प्रदेश के विकास और जनता के कल्याण के लिए अपना सर्वश्रेष्ठ देने की कोशिश करें। आज मंत्रालय से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से प्रदेश के सभी कमिश्नर, पुलिस महानिरीक्षक, कलेक्टर और पुलिस अधीक्षकों से चर्चा करते हुए ये बात उन्होंने कही। श्री चौहान ने कहा कि हम प्रदेश के विकास और जनता के कल्याण के लिए अपना सर्वश्रेष्ठ देने की कोशिश करें। मुख्यमंत्री ने कहा कि अच्छा काम करने वालों की प्रदेश को जरूरत है, जो परफॉर्म नहीं करेगा उसको अधिकार ही नहीं है इन पदों पर रहकर काम करे। केंद्र सरकार के शहरी विकास मंत्रालय के स्मार्ट सिटी में प्रोजेक्ट की पूर्णता, लोकार्पण, निविदा प्रक्रिया और विकास निधि के उपयोग के पैमाने पर भोपाल को देश भर में पहला स्थान हासिल हुआ है। वहीं इंदौर इस सूची में सातवें स्थान पर है। प्रदेश की समूची ग्रामीण आबादी को नल से जल उपलब्ध करवाए जाने के लिए जल जीवन मिशन के अंतर्गत विभिन्न जिलों में जल प्रदाय योजनाओं पर काम हो रहा है। शिवपुरी जिले में भी सात जल प्रदाय योजनाओं को अमली जामा पहनाया जाएगा, जिनकी लागत इक्कीस करोड़ तीस लाख तिहत्तर हजार रूपए है। लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी विभाग द्वारा शिवपुरी जिले के क्रमशः पिछोर, खनियाधाना, बदरवास, करैरा और नरवर विकासखंडों के गांवों में नल के जरिए जल प्रदाय किए जाने की इन योजनाओं पर कार्य शुरू किया जा रहा है। प्रदेशव्यापी गिद्ध गणना के तहत पन्ना टाइगर रिजर्व में सबसे ज्यादा सात सौ बाईस गिद्ध पाए गए हैं। पन्ना टाइगर रिजर्व के क्षेत्र संचालक उत्तम कुमार शर्मा ने बताया है कि ये संख्या पिछले साल की तुलना में काफी अच्छी है। पन्ना टाइगर रिजर्व के अलावा उत्तर वन मंडल पन्ना में चार सौ अड़तीस और दक्षिण वन मंडल पन्ना में छह सौ चौदह गिद्धों की गणना की गई। इस तरह पन्ना जिले में कुल एक हजार सात सौ चौहत्तर गिद्ध पाए गए, जो प्रदेश में किसी भी जिले की संख्या से अधिक हैं। इस गणना के अनुसार प्रदेश में कुल नौ हजार चार सौ आठ गिद्ध पाए गए हैं। चेन्नई में पहले क्रिकेट टेस्ट मैच के चौथे दिन का खेल समाप्त होने तक भारत ने अपनी पहली पारी में एक विकेट पर उनतालीस रन बना लिए हैं। इससे पहले इंग्लैंड की दूसरी पारी एक सौ अठहत्तर रन पर समाप्त हो गई। भारत को अब जीत के लिए नब्बे ओवर में तीन सौ इक्यासी रन बनाने हैं।
अब कुछ समाचार संक्षेप में। महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा विभागीय अधिकारी, कर्मचारियों, आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं, किशोरी बालिकाओं और जन सामान्य के लिए सहभागिता संवाद का लाइव प्रसारण शुरू किया गया है। नगरीय निकायों और त्रिस्तरीय पंचायतों की प्रारूप मतदाता सूची आज कर दी गई। छिंदवाड़ा जिले में नाबालिग वाहन चालकों पर कार्रवाई के लिए अभियान में 128 वाहन चालकों के चालान काटकर बत्तीस हजार रुपये का राजस्व प्राप्त किया गया। प्रदेश के उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने आगरमालवा जिले के नलखेड़ा में यादव समाज द्वारा कल आयोजित किए गए कार्यक्रम में प्रतिभाओं का सम्मान किया। सीहोर जिले की नसरुल्लागंज तहसील के लाड़कुई वन परिक्षेत्र में वन अमले की टीम द्वारा रेस्क्यू किए गए आदमखोर तेंदुए को आज रातापानी अभ्यारण्य में छोड़ दिया। गुना जिले में स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के अंतर्गत पंद्रह स्वच्छता परिसर का निर्माण पूरा हो गया है। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने कहा, नए कृषि कानून देश में छोटे और सीमांत किसानों के लिए विकास के नए द्वार खोलेंगे। प्रदेश में कोरोना टीकाकरण का दूसरा चरण शुरू, दो लाख इक्यासी हजार फ्रंटलाइन वर्कर्स को लगाया जाएगा टीका। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने अफसरों से प्रदेश के विकास और जनता के कल्याण के लिए अपना सर्वश्रेष्ठ देने की अपील की। और स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट में भोपाल को देश भर में पहला स्थान, इंदौर सातवें स्थान पर। बुलेटिन के अंत में आप सभी से एक अपील, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।